Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ मैं। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी के लिए टॉपिक है, हम जानेंगे कि आपकी लाइफ से परेशानियाँ कब तक ख़त्म हो जाएगी, ठीक है, और कैसे ख़त्म होगी, कब तक भी ख़त्म हो जाएगी और कैसे ख़त्म होगी। जो भी परेशानियाँ अभी आप फेस कर रहे हैं अपनी लाइफ में, तो उनका सोल्यूशन क्या है और वो कैसे ख़त्म होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर रीडिंग के एंड में guidance भी मैं आपके लिए पता करूँगी डिवाइन की तरफ से, तो रीडिंग को एंड तक देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है आज की रीडिंग। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है। ये रीडिंग टाइमलेस है, तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचेंगे आप देख सकते हैं आराम से। हो सकता है कि किसी रीज़न की वजह से आप यहाँ तक पहुँचे हैं। जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि परेशानियाँ कब तक ख़त्म होगी आपकी लाइफ से, परेशानियाँ जो भी दिक्कतें आप फेस कर रहे हैं। We have two of cups. हो सकता है love लाइफ में, ऑब्वियसली love लाइफ में कुछ ना कुछ परेशानियां हैं तभी आप यहाँ पर हैं, पर love लाइफ से अलग हटकर भी कुछ और भी आ सकता है। Okay, eight of swords, Gemini, Libra, Aquarius, number eight यहाँ पर है। King of cups, Cancer, Scorpion, Pisces, three of cups, Cancer, Scorpion, Pisces. We have Ace of Pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn. Two of Wands, Aries, Leo and Sagittarius. We have the Star card. We have the Sun card, Star और Sun एक साथ. Okay. We have Eight of Wands, Aries, Leo and Sagittarius. यहाँ पे लियो और इक्वेरियस तो बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहा है मुझे। सिक्स ऑफ कप्स, बाकी कैंसर, स्कॉर्पियो एंड पाइसेस भी बहुत स्ट्रॉन्ग है और एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। एयर साइन में से मुझे एक्वेरियस ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। देखो यहाँ से एट ऑफ कप्स, कप्स के कार्ड सबसे ज़्यादा आए यहाँ पर। वैसे गाइज अगर मैं सच बताऊं तो ज़्यादा परेशानियां बची नहीं है आपकी लाइफ में, जो चीज़ें मुझे यहाँ दिख रही है, बिकॉज थोड़ी बहुत परेशानियां अगर दिख रही है तो वो आपकी love लाइफ में दिख रही है। और एक चीज़ और है, जैसे कि पहला कार्ड था यहाँ पर एट ऑफ सोर्ड्स, नंबर एट बताता है हार्ड वर्क, और यहाँ पर देखो ट्रिपल एट एंजल नंबर भी आ गया है। एट नंबर तो आपके वर्क को रिलेट कर रहा है, आपके हार्ड वर्क, डेडिकेशन, पैशन, आपके गोल्स, आपके विशेस को दिखा रहा है। तो अभी आप अपने जो भी मकसद है आपका, जो आपको अचीव करना है, उसमें अभी आप स्टक हो, आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि अभी डिवाइन ने इसलिए स्टक कर दिया है because you need to clear most of the things in your life जिसके बारे में आपको नहीं पता है, जिसको आपको अभी और सीखना है, आपको और ज़्यादा एक्सप्लोर करना है, इन्वेस्टिगेशंस करनी है, सर्च करना है, मेहनत करनी है, तभी आप यहाँ पर स्टक हैं। तो you need to clear all the issues और ऐसी बातें जो आपको नहीं पता, ठीक है, तो उनको आप थोड़ा सा अभी एक्सप्लोर कीजिए, सर्च कीजिए, मेहनत कीजिए, चाहे वो आपकी नौकरी के लिए है, चाहे वो आपकी स्टडी के लिए है, चाहे आपके बिजनेस के लिए है, चाहे आप कहीं भी कोई कहीं पर कहीं मनी इन्वेस्ट कर रहे हैं या कोई भी किसी भी प्रोजेक्ट में आप इन्वॉल्व हो रहे हैं, आपको थोड़ा और बेहतर बनने की ज़रूरत है इस एरिया में, तभी ऐसा हो रहा है आपके साथ। अदरवाइज़ तो सही जा रहे हो लाइफ में, लेकिन अभी आप अपने career में स्टक हो चुके हो, ऐसा मुझे दिख रहा है। बहुत ज़्यादा भी नहीं बोलूँगी मैं, बट हाँ कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जो आपको लेने हैं। हो सकता है कि आप उन स्टेप्स पर काम भी कर रहे हो, ठीक है, उन पर आप काम तो कर रहे हो, लेकिन अब रिजल्ट भी तो धीरे धीरे आएगा ना, तो आप थोड़े पैनिक ना होइए, ये मत समझिए कि बहुत डिले हो रहा है या फिर चीज़ें सेटल नहीं हो रही है, आपको काफ़ी लंबा वेट करना पड़ रहा है। इस तरीके से सोचिए मत, ये सोचिए कि आप किस तरीके से आप अपना पूरी एनर्जी ना अभी ऐसे लगाइए कि इस ट्रैप से खुद को कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे यहाँ से बाहर खुद को, क्या ऐसा नया सीखेंगे, क्या ऐसा नया एक्सप्लोर करेंगे जिससे कि आप, आपकी आंखों की पट्टी खुल जाए, आपको क्लियर विजन दिखे आगे तक का और आप आगे बढ़ पाए। इस ये जो रस्सी से बंधे हुए हैं इससे आपको खुलकर बाहर आना है, ये चीज़ें आपको सीखनी है। इस चीज़ पर बिल्कुल भरोसा कर कर आगे बढ़िए, आप अपने, अपने आप को इम्प्रूव कीजिए, चाहे थोड़ा ही कर पा रहे हैं एक दिन में, लेकिन करते रहिए, यही है आपका काम। वर्क में तो कुछ ये सिचुएशन दिख रही है, यहाँ आपको एक प्रॉब्लम है। दूसरा, आपकी लव लाइफ में हो सकता है कि टाइम टाइम पर थर्ड पार्टीज आ रही हैं। अभी थर्ड पार्टी कोई भी हो सकता है, कोई और, अगर आपको पता है कि आपके पार्टनर किसी और के साथ इन्वॉल्व हो रहे हैं तो यस, थर्ड पार्टी है आपकी ज़िंदगी में। वरना ये थर्ड पार्टी हो सकती है कि आपके पर्सन आपको इंपॉर्टेंस ना देकर दूसरे लोगों को दे रहे हैं, मीन्स या तो अपने ऑफिस में अपने किसी प्रोजेक्ट में बिजी हैं, या फिर ऐसा हो सकता है थर्ड पार्टी जो है वो फ्रेंड्स है, फैमिली है, ये भी हो सकता है, ठीक है। थर्ड पार्टी आप देखिए आपके केस में किस तरह से है, क्योंकि ये पह-, जानना पहचानना तो आप ही को पड़ेगा। लेकिन हाँ, ये क्लियर है कि अभी आपके पार्टनर आपको अटेंशन नहीं दे रहे हैं, आपसे बातचीत नहीं कर रहे हैं। हो सकता है अभी दूसरे चीज़, चीज़ों में आपके पर्सन का पूरे तरीके से दिमाग लगा हुआ है, जो भी है, पर इस पर्सन को इस चीज़ के लिए रिग्रेट भी होता है और ये अंदर से काफ़ी ज़्यादा इमोशनल लॉस भी फील करना शुरू कर देते हैं।
अब रही बात, देखो ये दो सिचुएशन निकल कर आई है, एक तो थर्ड पार्टी सिचुएशन, दूसरा आप अभी अपने पर्पस में स्टक हो गए हैं, आपको थोड़ा और ज़रूरत है कि आप और ज़्यादा सीखें, ठीक है, और ज़्यादा पता लगाएं, और ज़्यादा डीप वे में नॉलेज ग्रैब करें अपने टारगेट को लेकर या अपने पर्पस को लेकर। ये चीज़ें यहाँ पर आई हैं। ये दो मुझे आपकी मेजर प्रॉब्लम समझ में आई हैं कार्ड्स को देखकर। तो गाइज देखिए, अब career में तो आप डे बाय डे अपने एफर्ट्स लगाएंगे तो आप अपने आप को इस सिचुएशन से बाहर निकाल देंगे। बाकी रही बात ये थर्ड पार्टी की, तो अब मैं आपको बताती हूँ, ये थर्ड पार्टी कोई भी है, चाहे फैमिली है, फ्रेंड्स है या कोई और पर्सन है, आप टेंशन ना लें बिकॉज एक मिरेकल आपके लिए वर्क कर रहा है। एस ऑफ पेंटिकल्स, आपने कुछ इस तरह से काम करके दिखाया है डिवाइन को कि आपने ये पेंटिकल अर्न कर लिया, ये ब्लेसिंग अर्न कर ली है, ये मिरेकल अर्न कर लिया है। If you are in the twin flame और हाई और डिवाइन कनेक्शन, तो यहाँ पर सन और स्टार यहाँ क्लियर बता रहे हैं कि अभी डिस्टेंस है, लेकिन ये डिस्टेंस ख़त्म हो जाएगा आप दोनों के बीच में। जो दूरियां बन गई है, जो गिले शिकवे आ गए हैं, या अगर हालात सही नहीं हैं तो फेवर में आएंगे, क्योंकि आप दोनों ही एक दूसरे के सोलमेट्स हैं। और ये सोलमेट्स कनेक्शन बहुत ही बहुत ही खूबसूरत होता है, टफ भी होता है, लेकिन रियल होता है। तो ये रियल चीज़ आपको एकदम से नहीं मिल जाएगी, आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ये परेशानियां नहीं हैं, ये जो आपकी ज़िंदगी में जो चीज़ें आई हैं ना, ये परेशानियां नहीं हैं, ये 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 लेसन्स हैं जो आपके सामने खुलकर आ रहे हैं और आप नया कुछ सीख पा रहे हैं इन लेसन्स के थ्रू। तो ये परेशानियां नहीं हैं, ये ये सिर्फ एक न्यू लेसन आ जाता है आपके सामने जिसे आपको सॉल्व करना पड़ता है। हाँ, ये मैं कह सकती हूँ कि दूसरे लोगों के अकॉर्डिंग आपको ज़्यादा लेसन्स मिले हैं, आप ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं, सीख रहे हैं, तो आपका एक्सपीरियंस भी इस इस अकॉर्डिंग ज़्यादा ही होगा, ठीक है। तो इसलिए परेशान नहीं होना है आपको। आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपके पास है, क्योंकि हर क्वेश्चन एक आंसर लेकर आता है, ऐसे हर एक प्रॉब्लम एक सोल्यूशन लेकर आती है। आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा डिवाइन पर, खुद पर, सिचुएशन पर। हार्डवर्क आपकी सक्सेस का की है, तो करते रहिए, आप इस सिचुएशन से खुद को निकाल लेंगे। बाकी रही बात दूसरे लोगों की इन्वॉल्वमेंट की, तो यहाँ पर ये मिरेकल आपके काम करेगा। आपको फेथ रखने की ज़रूरत है बस, ठीक है। और जैसे आप काम कर रहे हैं वैसे ही करते रहिए। थोड़ी सी अगर स्पीड बढ़ा देंगे तो उसमें फ़ायदा आपका होगा, अदरवाइज जिस रिदम, जिस एनर्जी के साथ आप काम कर सकते हैं आप वैसे ही करते रहिए, मिलेगा आपको आपकी डिवाइन टाइमिंग पर भी जो भी आप मांग रहे हैं, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं कुछ और क्या आपके लिए आएगा यहाँ से। पर इतना मैं बता रही हूँ आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि we have sun card here and the star card. ये दोनों कार्ड बता रहे हैं और the ace of pentacles card. ये तीन कार्ड इतने खूबसूरत आए हैं जो मुझे बता रहे हैं कि आपकी प्रॉब्लम के सोल्यूशन आपके पास हंड्रेड परसेंट पहुंच रहे हैं, ठीक है। बस आपको कंसीडर करने की ज़रूरत है।
सफरिंग इन साइलेंस, अभी आपको थोड़ा सा सफ़र करना पड़ रहा है अकेले में, क्योंकि ये आप, अभी आपके प्रॉब्लम वाले, प्रॉब्लम वाला टाइम है, तो इसमें आपको थोड़ा सा सफ़र करना पड़ रहा है। But you have enough strength to deal with, uh, this, these kind of issues in your life. You have strength. You have enough strength. You are very powerful person. और आपको रिकॉग्निशन एंड रिवॉर्ड डेफिनेटली मिलेगा और आप टेंशन ना लें, बिकॉज जब कर्मा करा है तो रिवॉर्ड तो आएगा ना आपके पास। कर्मा तो गाइस जो करा है ना उसका फल आपको खोज ही लेगा, ठीक है, वो आप तक पहुंचेगा ही पहुंचेगा। और मुझे तो आपको रिकॉग्निशन एंड रिवॉर्ड मिलते हुए दिख रहा है, तो मुझे लगता है बहुत जल्दी आपके पास जजमेंट आ रहा है, बहुत जल्दी आ रहा है। ये सफरिंग सब और लंबी नहीं चलेगी। देखो एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड फिर से आ गया। जो भी विश मांग रहे हो, जो भी चाहते हैं आप कि आपको मिले, वो आपको मिलके रहेगा। थोड़ा सा आप सेक्रीफाइस कर रहे हैं, पेशेंस रख रहे हैं, डिवाइन भी आपको जज कर रहे हैं और जजमेंट भी जल्दी दे देंगे अपनी। यूनिवर्स इज विद यू, ये तो मुझे दिख ही रहा है बिकॉज एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड हमारे पास था, तो यूनिवर्स तो आपके साथ हैं, ऑल द टाइम आपके साथ हैं, टेंशन वाली कोई बात नहीं है यहाँ पर। थोड़े ऑब्स्टिकल्स हैं, चैलेंजेस हैं, that is why we have eight of swords card in the beginning. हमारे पास अगर कुछ ऑब्स्टिकल्स और चैलेंजेस बचे हैं तो इसका मतलब क्लियर है कि हमें कुछ अभी सीखने की ज़रूरत है, कुछ पेंडिंग पड़ा है जो हमें अभी सीखना है, वो अभी छूटा हुआ है या हमारे सामने नहीं आ रही है वो चीज़। लेकिन अगर आप ट्राई करेंगे करेंगे तो ये चीज़ें जो ये ऑब्स्टिकल्स हैं ये आपके सामने भी आ जाएंगे, आप इन पर काम भी कर लेंगे और आप आगे भी बढ़ जाएंगे अपनी लाइफ में और आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है वो भी ख़त्म हो जाएगी। डिस्कनेक्ट एंड बॉर्डम, हो सकता है आप अभी डिस्कनेक्ट हैं, आप कहीं नहीं जा पाते हैं, कोई सेलिब्रेशन नहीं है, इवन आपका थ्रोट चक्रा ब्लॉक हो सकता है। You need to work on this and, uh, uh, जितना हो सके गाइज अपनी लाइफ में आप खुद से भी हैप्पीनेस लेकर आने की कोशिश करिए और अपनी लाइफ में सारे गिले शिकवे भुला दीजिए, जितने भी आपको लोगों, लोगों से, अ, शिकायतें हैं या फिर आप थोड़ा सा उनसे उदास हैं, तो वो सारे गिले शिकवे अगर आप भुला देंगे, आप खुद से एक नई शुरुआत करेंगे, उन्हें माफ़ कर देंगे, तो ये भी आपके मैनिफेस्टेशन में जो ऑब्स्टिकल्स आए हुए हैं आगे वो भी हट जाएंगे इस, इसके थ्रू अगर आप ऐसा करते हैं तो। क्योंकि अपने हैं, चलो ठीक है, डिस्टर्ब करते हैं, परेशान करते हैं, लड़ते हैं, हैं तो अपने ही ना, अपनों से क्या लड़ना, परेशान होना या उनसे, अ, बात ना करना, ये सारी चीज़ें आप छोड़ दें, इन सब चीज़ों से आप आगे बढ़ जाइए, ठीक है। क्योंकि अगर आपके अकॉर्डिंग कोई गलत है तो वो आपके अकॉर्डिंग है। हर किसी की सोच समझ अलग होती है, डिफरेंट होती है। हो सकता है जो इंसान कुछ कह रहा है वो आपको अजीब लग रहा है या सही नहीं लग लग रहा है, तो लेकिन उस इंसान के लिए वो चीज़ बिल्कुल सही है। वो अपने knowledge के अकॉर्डिंग बात कर रहा है, आप अपने knowledge के अकॉर्डिंग बिहेव कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप ये समझ जाएंगे ना कि ये सोच का फ़र्क है, उसकी सोच और आपकी सोच में डिफरेंस है, तो कंपैटिबिलिटी नहीं है। या तो आप वहाँ चुप हो जाओ, या आप वहाँ पर ज़्यादा बातें मत करो, ठीक है, ज़्यादा डिस्कस मत करो। तो ऐसे भी आप अपने पास नेगेटिविटी या जो अननेसेसरी जो आर्ग्यूमेंट्स आपके पास आ जाते हैं वो नहीं आएंगे, ठीक है। बहुत तरीके से आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं अगर आपकी थिंकिंग सही है। समझ पा रहे हैं ना आप? तो सामने वाला अपनी knowledge के बिहाफ पर बात करेगा, आप अपनी knowledge के बिहाफ पर उनको रिप्लाई कर रहे हैं, और हो सकता है कि आप दोनों की बातें नहीं मैच कर रही है तो वहाँ आर्ग्यूमेंट बैठ रहा है। तो आप let go करना सीखिए इस कंडीशन में, क्योंकि हर किसी को आप कन्वे नहीं कर सकते, अपनी बातें नहीं उनके सामने प्रूव कर सकते, ना वो लोग आपके सामने कर सकते हैं, because different thinking है। तो ये सोच का फ़र्क अगर आप समझ गए तो बहुत तरह के आर्ग्यूमेंट्स और इश्यूज से आप बच जाएंगे। खुद को बचाइए, जितना पॉसिबल हो सकता है खुद को बचाइए और अपने पर्पस पर ज़्यादा फोकस कीजिए। ये चीज़ें आपको करनी है। चलो और कुछ अगर आपके लिए यहाँ से है तो मैं देख लेती हूँ। ब्रिज, इनर स्ट्रेंथ बढ़ाइए अपनी, ठीक है, और अपनी and recognise that you have the power, because yes, because you are a powerful person और आपके पास इनफ स्ट्रेंथ है, तो आपके पास जो पावर है ना, आप पहले तो उनको पहचानिए और फिर उसको और ज़्यादा एनहांस करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। और गाइस जो मैंने अभी बताई है आपको बात के डिफरेंट थिंकिंग होती है लोगों की, तो कंपैटिबिलिटी नहीं बनती है। सपोज that अगर आपकी खुद की सिस्टर ही आपको कुछ कह रही है और वो आपको सही नहीं लग रहा है, तो वहाँ पर आपको रिप्लाई देने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ इग्नोर करने की ज़रूरत है। फिर चाहे वहाँ सिस्टर है, ब्रदर है, कज़न है, रिलेटिव है, नेबर से कोई है या फ्रेंड है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि वो सही बात नहीं कर रहे हैं आपके अकॉर्डिंग, ठीक है, तो आप वहाँ पर अपना रिप्लाई ना दें और बोल दें ठीक है चलो छोड़ो इस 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 टॉपिक को। इस तरीके से आप थोड़े से अपनी परेशानियों से बच जाएंगे, क्योंकि मैं जानती हूँ आप लोगों को, अगर आपके अगेंस्ट फिर जब कोई बोलता है तो आप लो फील करते हो और आप थोड़ा सा फिर ये सोचते हो कि भाई ये इंसान ऐसे सोच क्यों रहा है मेरे बारे में या ऐसे क्यों बोल रहा है। तो इन सब चीज़ों से आपको बचना है, नेगेटिविटी से बचना है आपको।
Gradual call, drama unfolding. Remember that you are on a path. आप एक पाथ फॉलो कर रहे हैं, इस बात को हमेशा याद रखिए और अपनी हैप्पीनेस के लिए एक स्टेप आगे बढ़िए, ठीक है। हमेशा ये चीज़ें आपको करनी ही करनी है। एंड बॉटम द डेक से Isis, magic manifesting, your drama, visions and goals are becoming reality, stay focused. आपके ना सारे जो, जो ओ सॉरी, योर ड्रामा बोल दिया मैंने, आई थिंक योर ड्रीम्स है ये। Your dreams, vision and goals are becoming reality, stay focused. तो आपके जो ड्रीम्स हैं, विजन्स हैं और गोल्स हैं वो रियलिटी में कन्वर्ट हो रहे हैं। आपका फोकस पूरा हंड्रेड परसेंट होना चाहिए अपने काम पर, तो आपकी सारी परेशानियां भी खत्म हो जाएगी। आई थिंक कि ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल रहेगी और आपको पसंद भी आई होगी और आपके साथ रेजोनेट भी हुई होगी। तो अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, और अगर आप यहाँ पर नए हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप सभी वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।